Good morning students, welcome to TMPS online class. आज हम लोग हिंदी language का पार्ट तीन वर्ण पढ़ेंगे, जिसके अंतर्गत हम क्या क्या पढ़ेंगे? स्वर, व्यंजन, संयुक्त व्यंजन एवं स्वर मात्राएं। तो सबसे पहले हम क्या जानेंगे कि वर्ण किसे कहते हैं। बच्चों, जब हम छोटी क्लासेस में होते हैं या ये कह सकते हैं कि जब हम पढ़ाई एकदम शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या पढ़ाया जाता है? अ, आ, इ, ई, का, ख, ग। और इंग्लिश में क्या पढ़ाया जाता है? ए, बी, सी, डी। तो ये जो अक्षर हैं अ, आ, इ, ई, इन्हें ही हम क्या कहते हैं? वर्ण। ये जो अक्षर हैं उन्हें क्या कहते हैं हम? वर्ण। वर्ण को इंग्लिश में अल्फ़ाबेट कहते हैं। और वर्णमाला किसे कहते हैं? जो ये अक्षरों का समूह या वर्णों का जो समूह है उन्हें हम क्या कहते हैं? वर्णमाला। बच्चों, वर्ण को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला है स्वर और दूसरा व्यंजन। पहला क्या है? स्वर और दूसरा व्यंजन। चलिए अब देखते हैं स्वर किन्हें कहते हैं। ये जो लिखे हुए हैं आ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ए, ओ, औ, ये क्या है? स्वर। इन्हें हम क्या कहते हैं? स्वर। गिनती में ये कुल ग्यारह होते हैं। और जो अंग और आहा होते हैं, ना ही ये स्वर में आते हैं ना ही ये व्यंजन में आते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? आयोग वाह वर्ण। इन्हें क्या कहते हैं? अयोगवाह वर्ण कहते हैं। चलिए अब ये देखेंगे कि व्यंजन में कौन-कौन से वर्ण आते हैं। का, खा, गा, घा, अंगा, चा, छा, जा, झा, इया, टा, ठा, डा, ढा, ड़ा, ता, था, दा, धा, ना, पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, वा, शा, शा, सा, हा। बच्चों, ये सारे क्या हैं? व्यंजन। इनकी कुल गिनती होती है तैंतीस। परंतु जो ढा और डा है इनका विकसित रूप है ढ़ और ड़, ढ़ और ड़ा। इनकी भी गिनती अब व्यंजनों में हो गई है, इसलिए हिंदी में कुल पैंतीस व्यंजन हैं। थर्टी थ्री ये और ढ और ड़ा।
दो और पैंतीस। पैंतीस मतलब थर्टी फाइव। तो हिंदी में कुल कितने व्यंजन हैं? पैंतीस व्यंजन हैं। नेक्स्ट है संयुक्त व्यंजन। बच्चों, छ, त्र, ज्ञ और श्रा, ये संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। संयुक्त व्यंजन मतलब आपको इसके नाम से ही समझ में आ रहा होगा, संयुक्त मतलब योग। जब दो व्यंजनों को मिलाकर एक व्यंजन बनता है, जब दो व्यंजन को मिला देते हैं और उससे एक व्यंजन बनता है, उसे क्या कहते हैं? संयुक्त व्यंजन। चलिए हम लोग इसको उदाहरण से समझेंगे। जैसे यहाँ लिखा है क्ष। बच्चों, क्ष, का और शा को मिलाकर बना है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? क्ष। त्र, ता और रा के संयोग से, योग से बना है, इसलिए इसे क्या कहेंगे? संयुक्त व्यंजन। ऐसे ही ज्ञ, जा और ञ को मिलाकर बना है, श्रा, सा और रा को मिलाकर बना है, इसलिए क्ष, त्र, ज्ञ और श्र ये चारों संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। मतलब दो व्यंजनों से के योग से बनने वाले व्यंजनों को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है स्वर मात्रा। अब बच्चों ये जानेंगे कि मात्रा होती क्या है। प्रत्येक स्वर के कुछ चिन्ह होते हैं। चिन्ह मतलब साइन। उन्हीं चिन्हों को हम क्या कहते हैं? मात्राएं। सिर्फ छोटा आ ऐसा स्वर है जिसकी, जिसका कोई चिन्ह या जिसका कोई भी मात्रा नहीं होता है। वो स्वर कौन सा है? छोटा आ। छोटा आ स्वर को छोड़कर शेष सभी स्वरों की मात्राएं होती हैं। इन्हें व्यंजन के साथ लगाया जाता है। स्वरों की मात्राएं निम्न प्रकार हैं। मात्राएं मतलब स्वरों के जो चिन्ह होते हैं उन्हीं को मात्राएं कहते हैं, जो निम्न प्रकार से हैं। छोट पहला स्वर कौन सा है? छोटा। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि छोटा अ सिर्फ ऐसा स्वर है जिसका कोई चिन्ह या मात्रा नहीं होती है और व्यंजन पे इसका कोई भी प्रयोग नहीं होता है। ठीक, इसका शब्द मान लीजिए हम लिखें कल, तो आप इस शब्द में भी देख रहे होंगे कि किसी भी मात्रा का प्रयोग नहीं हुआ है।
दूसरा स्वर है बड़ा आ, जिसका चिन्ह या मात्रा इस प्रकार से होता है और यह व्यंजनों पे इस प्रकार प्रयोग किया जाता है, जिसका उच्चारण है का और इसका शब्द है काम। तीसरा स्वर है छोटी ई, जिसका चिन्ह या मात्रा इस प्रकार का होता है और व्यंजनों के साथ या इस प्रकार से प्रयोग किया जाता है। इसका उच्चारण है कि, इसका शब्द है किसान। चौथा स्वर है बड़ी ई, जिसकी मात्रा इस प्रकार से लगाई जाती है और व्यंजन के साथ इसका प्रयोग इस प्रकार किया जाता है। इसका उच्चारण है की, इसका शब्द है कीमत। पांचवा स्वर है छोटा उ, जिसका चिन्ह या मात्रा इस प्रकार से प्रयोग किया जाता है और व्यंजन के साथ इसका प्रयोग इस तरह से होता है। इसका उच्चारण है कु और इसका शब्द है कुछ। छठा स्वर है बड़ा उ, जिसकी मात्रा इस प्रकार से होती है और इसका प्रयोग व्यंजन पे इस प्रकार से होता है। इसका उच्चारण है कू और इसका शब्द है कूक। सातवां स्वर है री, इसका चिन्ह या मात्रा इस प्रकार से होती है जो व्यंजन पे इस प्रकार से प्रदर्शित या प्रयोग की जाती है। इसका उच्चारण उच्चारण है क्री और इसका शब्द है कृपा। आठवां स्वर है ए, जिसकी मात्रा इस प्रकार से होती है और व्यंजन पे इसका प्रयोग इस प्रकार से किया जाता है। इसका उच्चारण है के और इसका शब्द है केला। नौवां स्वर है ए, इसकी मात्रा या चिन्ह इस प्रकार से होता है और व्यंजनों पे इसका प्रयोग इस प्रकार से होता है। इसका उच्चारण है कै और इसका शब्द है कैसा। दसवां स्वर है ओ, जिसकी मात्रा इस प्रकार से होती है और व्यंजनों पे इस प्रकार से प्रदर्शित या प्रयोग किया जाता है। इसका उच्चारण है को और इसका शब्द है कोयल। ग्यारहवीं मात्रा है सॉरी, स्वर है औ, जिसकी मात्रा इस प्रकार से होती है और इसका प्रयोग व्यंजन पे इस प्रकार से किया जाता है। इसका उच्चारण है कौ और इसका शब्द है कौन। तो बच्चों, आज के लेसन में हमने जाना वर्ण किसे कहते हैं, स्वर और व्यंजन कौन-कौन से वर्ण होते हैं, संयुक्त व्यंजन कौन-कौन से होते हैं और स्वर मात्राएं कौन-कौन सी होती हैं। Thank you.